केह् गल्ल होई?
शामीं साढे पंज बजे दे कन्नै सानूं कुसै ने आनियै सनाया कि ओह् साढ़ी कुड़ी खेतर आह्ली साइड जा दी ही ते साढ़ा चाचू जेह्ड़ा उसी कुड़ी गी मारन पेआ ऐ कि तूं मेरी पैली दे बन्ने बी क्यों लंघी ऐ, तूं जिद्धर में मेरी पैली ऐ इस रस्ते क्यों लंघा दे ओ। ओह्दे बाद कुसै ने उस्सै बंदे ने मेरे पापा गी सनाया, मेरे पापा कम्म उप्परों आ दे हे, कम्म उप्परों आंदे आंदे उद्धर गे न। में में ते मेरे हस्बैंड बी गे आं ते उ'नें पैह्लें ते मेरे पापा गी मारेआ, उं'दी लत्त उप्पर हाकियां मारियां न। ओह्दे बाद मेरे हस्बैंड दे सिरा च हाकी मारी, इं'दा सिर पाड़ी ओड़ेआ, इ'नेंगी टांके लग्गे न। मेरी भैन दे पेट च लत्तां मारी दियां न, बट्टे मारे दे न, उसी बी इन्नी दर्द ऐ। ते ओह् पुलिस आह्लें उस टाइम साढ़ी एफ आई आर लगाई ऐ, इ'नें एप्लीकेशन दित्ती असें लिखियै, इ'नें आखेआ कि तुस आपे लिखियै देओ, असें एप्लीकेशन लिखियै दित्ती ऐ। इ'नें एप्लीकेशन उप्पर उसी उसी अरैस्ट कीता ऐ। ओह् आपूं ठाने आया कि में में जी सच्चा, इ'नें नशे कीते दे हे, इ'नें मिगी तां मार, एह् मिगी मारन पवा दे हे। इ'नें उस बंदे गी चुक्कियै अंदर करी ओड़ेआ ऐ। जेह्ड़े शामीं साढे पंज बजे दी।
किन्ने बजे दी गल्ल ऐ?
कन्नै ओह्दे तिन्न चार बंदे होर ही, दो ओह्दे बच्चे न, इक ओह्दी जनानी गीता देवी, ओह्दा साढू ऐ इक इद्धर दा दब्बड़ दा, बिल्ला बिल्ला नांऽ ऐ ओह्दा, लेकिन इ'नें उसी नेईं अरैस्ट कीता ऐ बी। उल्टा इ'नें जगदेव राज गी बी छोड़ी ओड़ेआ, जेह्ड़ा कि मेरा चाचा लगदा ऐ, उ'नें उसी बी छोड़ी ओड़ेआ। ते हून अस जेल्लै अपने पेके दा, में अपने घर जा दी ही अपने हस्बैंड कन्नै स्कूटी उप्पर, ते ओह् साढ़ा रस्ता रोका दे हे। चार बंदे हन, ब्लैक कलर दी गड्डी ही, गड्डी दे अग्गें मन्नत लखोए दा हा। नंबर अस नेईं नोट करी सके क्योंकि अस मसां अपनी जिंदगी जान बचाइयै नट्ठे आं उत्थूं। ते हून अस दोबारा ठाने गे आं कि तुस बंदा कि'यां छड्डेआ, ते ठाने आह्ले जेह्ड़ा उत्थै पुलिस आह्ला बंदा ऐ, ओह् साढ़े कन्नै बदतमीजी करा दा ऐ, ओह् सानूं उल्टा बोला दा ऐ कि तुस नानसैंस बंदे ओ, दफा होई जाओ इत्थूं। उ'न्नै साढ़े पिंड दे पैंच गी फोन कीता, जिन्नै उस जग्गे दी जगदेव राज दी जमानत कराइयै लेता ऐ, उ'न्नै उसी फोन कीता ऐ। ते ओह् बी उ'नेंगी आखा दा कि तुस इ'नेंगी धक्के मारियै बाह्र कड्ढो, ओह् झूठ बोला दे न, जग्गा ते अपने घर निं ऐ। असें आखेआ अगर ओह् अपने घर नेईं ऐ ते उसी पुच्छो ना ओह् कुत्थै ऐ, ओह् क्यों होर उल्टे बंदे लेई लेई साढ़ा रस्ता रोकन लग्गे दा ऐ। अज्ज ओह् साढ़े कन्नै इ'यां करा दे न, कल गी मेरे हस्बैंड ने बाह्र कम्म बी करना ऐ, में बाह्र जाना ऐ, मेरी फैमिली ने बाह्र जाना ऐ, इ'न्ना ते फिर ओह् सानूं जानू मारी ओड़ग ना। सानूं आखा जेल्लै जानू मारी ओड़ग, पुलिस आह्लें गी असें इन्नी गल्ल आखी कि ओह् आखदा में जानू मारी ओड़ङ, ते अगर ओह् जेल्लै सानूं मारी ओड़ग फिर तुस पुच्छगे। जेल्लै पुलिस आह्ला इन्नी गल्ल आखदा ऐ कि ओह् जेल्लै मारग उसलै अस दिक्खी लैगे, अस उं'दे उप्पर एफ आई आर लगाई लैगे जेल्लै जानू मारग। मतलब जेल्लै धोड़ी बंदा जानू निं मरै उसलै धोड़ी इ'नें एफ आई आर निं ना लगानी होई, इ'नें बंदा अंदर निं कीता।
ते थुआढ़ी एफ आई आर ते लाई लगाई ओड़ी दी ऐ पुलिस।
ओह् बी इक बंदे उप्पर लगाई ऐ ना एफ आई आर इ'नें। असें जद तुसेंगी इन्ने बंदे दे नांऽ देई आए आं, जिन्ने बंदे साढ़े फैमिली गी मारे दा ऐ, इक बंदा ओह् तिन्न जने जने गी निं मारी सकदा, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने, मेरी मेरे फादर ने, मेरी सिस्टर, इक बंदा तिन्न जने गी निं मारी सकदा। उ'नें जिन्ने जने हैन सारें उप्पर एफ आई आर लगाओ ना, इक उप्पर क्यों लगाई ऐ? अस एह् पुच्छना चाह्न्ने आं। एस एच ओ साह्ब उस टाइम मेरे कन्नै बड़ियां बड्डियां बड्डियां गल्लां करा दे हे, हून मिगी सनान, आइयै मिगी दस्सन। इस टाइम ओह् अपने क्वार्टर च चली गेदे न, एह् क्यों निं मिलन दिंदे इस टाइम मिगी एस एच ओ कन्नै? में जद आखनी आं मिगी एस एच ओ साह्ब कन्नै मिलाओ जां फिर कुसै तमीज़ कन्नै गल्ल करो ना, तुस कैह्दे बास्तै बैठे दे ओ? पुलिस आह्ले कैह्दे आस्तै न इत्थै? दुनिया बास्तै बैठे न। अगर दुनिया दी सुननी निं ऐ इ'नें, अग्गूं बदतमीजी करनी ऐ इन्नी, ते एह् कैह्दे बास्तै इत्थै रक्खे दे न? इ'नेंगी फिर सस्पैंड करी ओड़ो, दुनिया इ'यां मरन देओ।
हून तुस पुलिस कोल गे?
अस पुलिस कोल गे आं, उ'नें उल्टा साढ़े कन्नै बदतमीजी करियै सानूं बाह्र कड्ढी ओड़ेआ।
एफ I R दी कापी बी नेईं दे आखा दे सवेरे देगे।
एफ I R दी कापी बी निं दिंदे हैन। क्यों निं हैन इं'दे कोल बंदे? इं'दी नाइट ड्यूटी निं होंदी क्या? किस चीज़ दी पे लैंदे न एह्? आखदे साढ़े कोल बंदा ही निं ऐ जि'न्नै ओह् करनी ऐ, एफ I R दी कापी देनी ऐ। ते असें आखेआ कि ठीक ऐ, एफ I R दी कापी नेईं देनी, असें असें सरपंच गी फोन करियै पुच्छने आं, पंच गी फोन करियै पुच्छने आं। सरपंच पंच साढ़े पिंड दे क्यों गलत बंदे दा साथ दिंदे ऐ? एह् निं लब्भा दे जि'नेंगी टांके लग्गे न, जिं'दी लत्त तोड़ियै अंदर सुट्टेआ, ओह् नेईं लब्भा दे। जेह्ड़ी कुड़ी ऐ, जे इक्की साल दी कुड़ी ऐ, जिसी इन्ना मारेआ, ओह्दे पेट च इन्ने पत्थर ते लत्तां मारी दियां न, ओह् निं लब्भा दा उ'नेंगी।
गल्ल पूरी होई कैह्दे उप्पर हा?
गल्ल सिर्फ में तुसेंगी सना दी आं ना कि साढ़ी कुड़ी रस्ते रस्ते लंघा दी ही ते उस गल्ल उप्परा इ'न्नै उसी मारेआ, इ'न्नै ओह् पैली बेची ओड़ी दी ऐ। इ'न्नै सोचेआ कि शायद ओह् कुड़ी, मतलब उ'नें कम्म लगाए दा हा कि एह् कुड़ी शायद रोकने आस्तै आई ऐ जां कुछ करने आस्तै आई ऐ। ओह् पैली बी स्टे होई दी ऐ। उत्थै कम्म जेह्ड़ा डी कॉम साह्ब जेह्ड़े न, उ'नें खुद कम्म बंद करवाया, लेकिन पटवारी तसीलदार जेह्ड़े न, ओह् इस टैम कम्म इक दिन बंद करवाइयै हे ते हून दोबारा कम्म लग्गी ऐ। इस गल्ल उप्परा ओह् गल्ल होई ऐ कि कुड़ी उद्धरूं लंघा दी ही, आखदा तुस मेरी पैली दे बन्ने बी क्यों आंदे ओ?
हून तुस केह् डिमांड करना चांह्दे ओ?
अस डिमांड एह् करने आं कि ओह् जिन्ने बंदे हैन सारें उप्पर एफ I R लग्गे ते सारे बंदे अंदर होन। अस एह् चाह्न्ने आं।
हून सर सानूं मारने दी उ'नें उ'नें सानूं मारने दी कोशिश कीती ऐ।
पैह्लें उ'नें
काली गड्डी ही, में दिक्खेआ अगर में स्कूटी नेईं नठांदा ते उ'नें सानूं स्कूटी थल्ले देई ओड़नी ही। गड्डी दे उप्पर लखोए दा मन्नत, ओह्दे बिच तिन्न बंदे में पछाने ऐ, इक कोई पिंका ऐ, इक साढ़े पिंड दा पंच ऐ रिंकू पंच, इक जगदेव आपूं बैठे दा, इक बंदा कोई होर बैठे दा, ओह् में पछानी निं सकेआ ऐ। ते जे में गड्डी स्कूटी नेईं भजा ते गड्डी मेरे उप्पर चाढ़ी ओड़नी ही। में बड़ी मुश्कल अपनी वाइफ गी ते आपूं लेइयै नट्ठेआ ते में सिद्धा ठाने आया। ठाने आह्लियै में जेल्लै आखेआ कि मी बंदा तूं कि'यां छड्डी ओड़ेआ महाराज, आखदे जी एह् पंच ने सानूं जमानत दी ऐ ते फिर लेइयै गेआ। महाराज पंच गलत बंदे दा साथ देइयै, पंच साढ़े सरपंच पंच करा दे केह् न, जां ते सानूं मरवाई ओड़ो, अगर मिगी ओह् गड्डी थल्ले देई ओड़दे में मरी जंदा, फिर जाइयै पुलिस आह्लें कम्म करना हा। हून बंदा असें छे बजे साड्ढे सत्त बजे एस एच ओ ने अरैस्ट कीता बंदे गी, जमानत देइयै हून गै लेई बी गे न। एह् केह् करा दे न इत्थै सर? जे सानूं मारी ओड़न फिर अग्गें एह् कुछ करङन, फिर अग्गें सानूं दसङन। दिक्खो ना पुलिस दा कम्म होंदा सारें गी दिक्खना। ते जे असें बंदा अरैस्ट कराया, में आखेआ जी एफ I R दी कापी देओ जी, उत्थै बैठे दे आखा दे सवेरे लेई आएओ, हून निं थ्होनी ऐ। में महाराज मिगी हून देओ एफ I R दी कापी। उ'नें एफ I R दी कापी हैनी दित्ती, आखा दे फोटो खिच्ची लो जी। फोटो खिच्चियै ते हून असें आए आं सर। असें मीडिया दा बड़ा धन्नवाद करने आं जी, जेह्ड़ा साढ़ा एह् हैल्प करा दे न सर। अगर मीडिया निं होए ते इत्थै ते कोई कुसै दी सुने बी निं हैन। में बड़ा तुआढ़ा मीडिया दा बड़ा धन्नवाद करना सर, जेह्ड़ा सानूं सुना देओ, जेह्ड़ा साढ़ी गल्ल अग्गें पजा देओ। ते सर इ'यो चक्कर होया ते हून एह् अग्गें दिक्खो केह् करदे न सर। सानूं ते इ'यो ना कि जि'नें जि'नें मारेआ उं'दे उप्पर एफ I R होए, बंदा कि'यां छड्डी ओड़ेआ सर? तुस शामीं अरैस्ट करदे ओ बंदा घर जी बाह्र जी हून कुसै गी मारी आवे ते कौन जिम्मेवार ऐ ओह्दा?
लगभग किन्ने गै घैंटे दा टाइम होया हा जिस च पुलिस ने अरैस्ट कीता, ओह्दे बाद किन्नी देर बाद छोड़ी ओड़ेआ?
सर एह् खिच्चियै दो घैंटे होए न, सत्त बजे उ'नें अरैस्ट कीता, कोई साड्ढे नौ पौने दस बजे छड्डी ओड़ेआ उसी। ते सवा दस बजे कन्नै सानूं ओह् रस्ते च लब्भे ना ते सानूं मारने दी कोशिश कीती गेई ऐ।
तुस कुत्थै जा दे हे हून दोबारा?
आया सर, में अपने वाइफ गी अपने मतलब कि सौह्रे तों अपने घर लेइयै जा दा हां।
उ'नें केह् थुआढ़ी सूह् रक्खी दी ही तुस
हां साढ़ी सूह् रक्खी दी सर, एह् कुल्लै घरूं निकलदे न इत्थै, उ'नेंगी पता हा कि इत्थै न।
उ'नें साढ़ी पूरी सूह् रक्खी दी सर, सानूं मारने दी कोशिश कीती गेई ऐ।
हून थुआढ़ी एस एच ओ साहब कन्नै गल्ल होई ऐ?
एस एच ओ साहब कन्नै साढ़ी गल्ल नेईं होई ऐ।
तुसें नंबर दिन्ने आं, तुस फोन करो उ'नेंगी।
साढ़ी एफ I R B दस्सो ना, इक बंदे पर क्यों लगाई ऐ?
हां नंबर असें नंबर दिंदे।
जद तिन्न बंदे चार मारन पेदे न ते उं'दे चारें पर क्यों नहीं लगा दे?
करो, एस एच ओ साहब दा नंबर है थुआढ़े कोल?
नेईं सर, साढ़े कोल निं ऐ।
नंबर नोट करो, अपने फोन तो फोन करो।
करो सर, करो फोन।
फिलहाल दोस्तों इ'नेंगी ना एस एच ओ साहब हुंदे कन्नै गल्ल कराने आं ताकि इं'दे जेह्ड़े मसले पर थोह्ड़ी रोशनी पवै, एस एच ओ साहब बी इंटरमीडिएट होन एह्दे बिच। दोस्तों अगर थुआढ़े कोल बी एस एच ओ साहब दा नंबर नहीं है तो तुस भी नोट करी सकदे हो, seven double zero six zero eight five three six four. ठीक है, हून इ'नें एस एच ओ साहब गी फोन करना ऐ, दिक्खने आं एस एच ओ साहब इ'नेंगी केह् हैल्प दिंदे न। Vinod sir.
हेलो,
जी।
नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर मैं शाम को आपके पास आए थे, हम हमारी फैमिली को जो लड़ाई हुई थी, मेरे चाचू ने मारा था मेरी सिस्टर, मेरे हस्बैंड और पापा को।
जी।
तो सर उनकी जमानत होगी, उनको पंच हमारे जो हैं पंच सरपंच आके ले गए हैं। तो अभी अभी दो घंटे बाद उनकी जमानत हो गई है। दो घंटे भी नहीं, मुझे लगता लगभग वो अंदर रहे होंगे।
किसने बोला?
सर हमें रास्ते में मिले हैं, मैं मायके से ससुराल जा रही हूँ, गाड़ी हमारे ऊपर चढ़ाने की कोशिश की है उन्होंने।
सर हम होके आए हैं, हमें मारने की कोशिश की है।
और हम जब पुलिस स्टेशन आए हैं तो आपका नरेश में पता चला है, उन्होंने बोला कि नरेश जंगराल आए थे, वो उनकी जमानत ले गए हैं।
कब कब किसने ली जमानत आपको किसने बोला?
और जबकि हमारे गांव के पंच है, हमारे गांव के पंच है वो नरेश जंगराल।
कौन नरेश है? कौन नरेश?
और वही नरेश जंगराल एक उनके साथ ब्लैक बोलेरो वाला आदमी है, पिंका पिंका, और एक जगदेव राज, तीन थे, एक चौथा आदमी पता नहीं कौन था, गाड़ी में थे।
पिंपल सफारी गाड़ी।
मैं और मेरे हस्बैंड बाइक स्कूटी से जा रहे थे, उन्होंने हमारे ऊपर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की है।
किसने किसने छोड़ा? आप क्यों ऐसे बोल रहे हो? एक मिनट पहले पता तो करना था मैं
सर मैं पुलिस स्टेशन आई थी अभी, और अंदर जो पुलिस वाला था वो इतनी बदतमीजी से बात कर रहा था, कह रहा आप नॉनसेंस लोग हो, हम कोई पागल हैं इतनी ठंड में जो अंदर आए थे। मेरे हस्बैंड को तीन चार टांके लगे हुए हैं, मैं उनको लेके इतनी सर्दी में घूम रही हूँ, मैं कोई पागल हूँ?
मैं तो चेक करना।
जी सर चेक करो।
तो ये इन्होंने अभी एस एच ओ साहब विनोद कुंडल जी से बात की है, देखते हैं अभी उनका क्या फीडबैक रहता है इनके मामले को लेकर। देखने की बात है अब क्या रिप्लाई आता है इनको। और ये जैसे आप आपने सुना होगा कि इन्होंने बताया कि अ, शाम को छः बजे इनके साथ मारपीट का मामला सामने आया था। उसके बाद ये कहते हैं कि दो से तीन घंटे के बाद ही जो आरोपी हैं, मुख्य आरोपी हैं, वो घर में घूम रहे थे, ऐसा इन्होंने कहा है। जी बिल्कुल यही है ना?
हाँ जी, और एफआईआर भी एक पे लगवाई है, बाकी वालों पे एफआईआर भी नहीं लगा रहे हैं वो।
जी जी।
एक बार एफआईआर की कॉपी दिखा देना जो आपके फ़ोन में है। इनके पास एफआईआर की कॉपी भी है। इन्होंने एक्चुअली इन्हें प्रिंट तो नहीं मिला पुलिस स्टेशन से, बट इन्हें इन्होंने फ़ोटो खींच के लाया हुआ है, तो हम वो दिखा देते हैं आपको।
ये एफआईआर की कापी है इनके पास। इसमें जहाँ तक मैंने पढ़ा है, मामला तो दर्ज है। इसमें धारा तीन सौ इकतालीस और तीन सौ तिरासी है शायद।
तेईस।
तेईस है, तीन सौ तेईस के तहत मामला दर्ज है। और जहाँ तक मेरे मेरे को जानकारी मिली है, इसमें एक आरोपी का नाम भी है। तो बाकी देखते हैं अब आगे पुलिस इनके मामले में क्या करती है। क्या लगता है आपको, है कोई उम्मीद पुलिस से कि कुछ हेल्प होगी?
हमें कोई उम्मीद नहीं है इनसे, कोई उम्मीद नहीं है। अगर ये दो घंटे के बाद उनको छोड़ सकते हैं, हम कोई उम्मीद नहीं करते। हम अपने आप को सेफ ही नहीं महसूस कर रहे हैं कि हम अपने घर में भी सेफ होंगे। अब मैं अपने मायके से ससुराल जा रही हूँ, पीछे से आके मेरे मम्मी पापा को मार जाएगा। अगर हमें मार सकता है वो दोनों को, तो मेरे मम्मी पापा को भी मार सकता है ना, तो फिर हम कहाँ जाएंगे? जब तक मतलब कोई किसी को मार ना दे तब तक ये पुलिस वाले कुछ नहीं करेंगे।
तो आपको मारा किससे था इन्होंने?
सर, मुझे पता नहीं चला, पीछे से मारा था, पता नहीं टोका लिया हुआ था उन्होंने, टोके से मारा था सर।
टोका टोका।
हाँ, मैं ऐसे छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, पीछे से मारा था उन्होंने।
तो ये कितने जने थे जब आपके ऊपर हमला हुआ है?
सर, ये कोई पाँच छः जने थे। ये जगदेव राज थे, उनके साडू थे, इनकी वाइफ थी, इनके बच्चे थे और भी दो तीन आदमी इनके साथ और थे।
प्लानिंग के साथ आए थे वो पूरी वो पूरी प्लानिंग के साथ आए थे कि अगर एक से ना लगे तो दूसरा लगा ले, दूसरे से ना लगे तो तीसरा।
पूरे प्लानिंग के साथ आए थे।
उन्होंने जानबूझ के रास्ता रोका था, उनको पता था कि ये आएंगे और हम इनको मारेंगे। ये सारा कुछ हमारे गांव के जो सरपंच है सुरजीत सिंह, जो पंच है नरेश जंगराल, ये साथ मिलकर करवा रहे हैं। इन्होंने गंद डाला हुआ है सबसे ज्यादा। मैं अपनी पंचायत से भी पूछना चाहूंगी, सरपंच पंच का काम ये नहीं होता कि किसी एक का साथ दें। वो उनके भी सरपंच है, हमारे भी सरपंच है। वो उनका, अब नरेश जंगराल का तो कोई मतलब ही नहीं है, वो वार्ड नंबर आठ में रहता है, नरेश जंगराल वार्ड नंबर सात के पंच है। वो उधर क्या लेने जाते हैं, उसका क्यों साथ देते हैं? क्योंकि उधर से पैसे मिलते हैं। मेरे पापा पैसे नहीं दे सकते, वो दिहाड़ी लगाते हैं, वो अपना पेट बड़ी मुश्किल से पाल रहे हैं।
ठीक है, हाँ।
अभी आपके सामने है, इतना टाइम तो नहीं लगेगा, एसएचओ ड्यूटी पे है ना, इतना टाइम तो नहीं लगेगा ना उनको चेक करने में थाने में कि बंदा है कि नहीं है। आपके सामने देख लो, उन्होंने फोन काट दिया, मैं चेक करके बताता हूँ, क्योंकि पैसे मिल गए हैं। वजह ये है, मैं पहले उन्होंने मेरी मम्मा को दो बार मारा, उनकी दोनों बाजुएं तोड़ दी हुई हैं। अपने बाप को उन्होंने टांगे तोड़ के जान से मार दिया था।
ये कब की बात है?
2016 से ये चक्कर चल रहा है, कभी एक को मारता है कभी दूसरे को। कहता है मैंने एक जना भी नहीं सीधा छोड़ना आपकी फैमिली का, सारी पर, सारे परिवार को खत्म कर दूंगा। जैसे मैंने अपने बाप को मारा था ऐसे ही आपके बाप को मारूंगा।
तो ये मसला सारा ज़मीन का है।
जमीन क्या कहता सारी मुझे दे दो, बाकी वाले कुछ ना लें।
चलो फिलहाल एक दो मिनट का समय मेरे ख्याल से एसएचओ साहब को भी देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने भी आगे चेक करना है कि क्या वाकई में आरोपी थाने में है कि बाहर है। तो ये अ, मामला गंभीर है। फ़िलहाल जिस तरह से ये कह रहे हैं कि जो मारपीट करने वाला व्यक्ति है अगर वो खुलेआम घूम रहा है तो एक बड़ी अ, बात कह सकते हैं कि फिर से इनको खतरा है, क्योंकि अगर पहले इन पर हमला हुआ है तो एक बार फिर से हमला हो सकता है।
दो बार तो हो गया भैया।
जी जी, पूछ लें एक बार सर से बात कर लें एक बार।
करो फिर फोन करो।
नमस्कार। आप सबके साथ और सबके प्रयास से भारत ने 150।
हेलो।
हाँ जी सर।
हाँ जी।
चेक किया आपने सर?
ओ, ओ, किया मैंने उसको फोन, मैं कहीं शादी में गया हूँ वहाँ पे।
कौन शादी में गया?
आपके सामने।
सर गए हैं शादी में।
अच्छा सर, आप शादी में गए हो।
जी।
ठीक है सर, मतलब अभी रात को हम सेफ नहीं है ना?
क्या? मैं चेक
अभी रात को रास्ता रोक रोक के वो एक बार उसने रोका है, दूसरी बार अब वो मेरे मायके वालों पे हमला करेगा, फिर मतलब हम सेफ नहीं है ना आज रात को।
आप देखें जो बातें कर रहे हैं ना आप फोन पे,
जी।
तो ये बातें क्या करने वाली है आपका? आपको किया हमने एफआईआर दे दी, जो कार्रवाई है वो की है हमने।
एफआईआर दे दी सर, ठीक है, मैं मानती हूँ आपने एफआईआर दे दी।
जी।
एक बंदे पे एफआईआर लगी है जगदेव राज पे, बाकी वालों पे क्यों नहीं लगी?
सब पे लगी है जो आपने एप्लीकेशन,
नहीं सर, मैं एफआईआर की कॉपी लेके आई हूँ उनसे, फोटो लेके आई हूँ उसका, एफआईआर का।
जो आपने एप्ली किसका? जो आपने एप्लीकेशन दी है सब पे लगा है।
एप्लीकेशन सभी पे लगी है, लेकिन जो उन्होंने एफआईआर की कॉपी बनाई है ना सर, उसमें सिर्फ जगदेव का नाम है।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप आज आ जाना, मैं आ जाऊंगा सुबह। तो।
ठीक।
क्या लगता है अब आपको पूरी सपोर्ट मिल रही है पुलिस से?
पूरी सपोर्ट मिल रही है, वो कर रहे हैं सपोर्ट, इसीलिए वो रास्ते रोक रोक के मार रहा है हमें, इसीलिए उसकी इतनी ज़्यादा हिम्मत है कि उसने पहले इतने केस लगे हुए हैं, कम से कम भी चार पांच उस पर पर्चे पहले थाने में लगे हुए हैं।
नहीं, एस पुलिस का भी ये एसएचओ साहब से आपकी बात हुई, क्या लगता है क्या कह रहे हैं?
ये भी बातें ऐसे ही कर रहे हैं। अब मैंने आपको भी सुनाई है जो बातें वो कर रहे हैं, आपको भी पता चल रहा है इन बातों से, और मुझे भी सामने समझ आ रही है कि इसमें सबकी मिलीभगत है। जो इधर आना था वो पैसा था, वो पैसा आ गया हमारे पास जो नहीं है देने के लिए, और हम नहीं दे सकते। मतलब जो पैसा नहीं देगा वो इंसान सेफ नहीं है, उसकी जान भी जा सकती है, कोई उसको रास्ते में आते जाते भी मार सकता है। क्या बातें उन्होंने बोला, आप जो बातें कर रहे हो फोन पे, मतलब फोन पे बातें ना करें। अभी रात को वो हमें मार रहा है तो हम कब जाएं बात करने? सुबह जाएंगे कि रात को हमें मार रहा था? जब भी बात रात को हो रही है तो मैं रात को जाऊंगी ना। जो उधर पुलिस वाले बैठे हैं वो कहते हैं एसएचओ साहब अपने क्वार्टर में बैठे हुए हैं, एसएचओ साहब कहते हैं मैं शादी में आया हूँ। शादी में पीछे गाने भी लगे होते हैं, सब कुछ होता है, बड़ा शोर होता है, इनके पीछे तो कुछ भी नहीं था, क्योंकि ये अपने क्वार्टर में सोए हुए हैं इस टाइम, और ये सोते ही रहेंगे।
तो ये दर्शकों, ये मामला आपके सामने है। फिलहाल इन्होंने एसएचओ साहब को भी कॉल की है और ये इन्हें मेरे ख्याल से अभी कोई इंसाफ मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। पुलिस के आला अधिकारियों से यही निवेदन रहेगा कि इस तरह के जो मामले होते हैं उनमें कड़ा संज्ञान पुलिस को भी लेना चाहिए, क्योंकि जो पीड़ित परिवार है, पीड़ित फैमिली है, उन्हें सुरक्षा मिलनी चाहिए। अगर एक आरोपी बाहर आके फिर से किसी को धमकाता है तो ये एक बड़ी बात कह सकते हैं। तो क्षेत्र की अन्य खबरों के लिए बने रहें Rspura Bishnah Update के साथ।